हेलो गाईज, वेलकम बैक और आप सभी का स्वागत है, वनक्लियू गेमिंग की एक ओने गेम प्ले वीडियो में, तो गाईज, आज हम दुबारे से खेले जा रहे हैं, आक सर्वाइवल एवाल, आई होप गाईज, यह हमारा आक सर्वाइवल एवाल का बारवा एपिसोड है तो भाई लोगों, जिन्होंने भी हमारे आक सर्वाइवल एवाल के पुराने एपिसोड नहीं देखे, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में देदूंगा, तो गाईज, आप वहाँ से जाके एजली देख सकते हो, तो गाईज, आज का वीडियो लिटरली काफी ज़्यादा कि हम नाम क्या रखें, तो गाईज, मेरे को नाम पता नहीं है, वो नाम किसने सजेस्ट कर रहा था, पर गाईज, एक भाई ने हमें नाम सजेस्ट कर रहा था, किलर का, तो गाईज, इसके जो एबिलिटीज है, उसको देख के मेरे को किलर नाम, इसमें काफी अच्छा जच तो मैंने सूचा चलो यार किलर नाम इसका रख दे तो फाइनली गाइस यहां पर मैंने इसका नाम करन कर दिया है तो गाइस यहां पर हमने इसका नाम रखा है किलर तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले नहीं नहीं वीडियो स्टार्ट नी तो गाइस आज की वीडिय जाने में लिटरली काफी ज़्यादा मज़ा आता है क्योंकि मेरे को डाइनसारास देखने में काफी ज़्यादा एंड मैप को एक्स्प्लोर गाइस अच्छे तरीके से नीचे से होगा तो आज की वीडियो में हम एक वाना डॉन को टेम करेंगे बना सकता हूँ यहाँ पर गाइस यहाँ अपनी के लिडिया रिख़ल गोअ आज करेंगे कि हमें किस चीज़ के लिए क्योंकि गईज अगर हमें इक वानेडोन टेम करना है एटलीस यार हम इसमूधिंग बाम यूज़ करें तो एटलीस काफी हाई लेवल का टेम करेंगे एंड गईज मैंने आप पे काफी जादा ढूंडनी की कोसिस करी मेरे को कहीं पर भी हाई कर लेता हूं क्योंकि जो इक वानेडोन है गईज वो एक हर्वी बोरस डाइनोसार से तो इक वानेडोन जो खाएगा वो बेरीस खाएगा तो एटलीस मैंने यहां पे बहुत साथ है अमांट में कलेक्ट कर लिए तो सबसे पहले गईज यहां पे चलते हैं हमें अपकी क्या दो जाएगा तो चलिए गईज ऐसे करते हैं हम सीधा चलते हैं एक वानेडोन टेम करने के लिए ऐलरीडी गईज मैंने यहां पर ट्रैंक्स एरोस अपने क्राफट करके रखे में हैं और यहां पे आपको एक चीज भी और भी दिखेगी जहां पे गईज मैं रैप्टर को से मारता हूं at least गाईस वो 90 लेवल का रैप्टर था यहां पर मेरा जो रैप्टर था वो फितना लेवल का था आरांड 105 लेवल का तो guys उस रैप्टर को हमने easily मार दिया था जो मैंने सबसे पहले उसको दबोचा न अपने पंजो में मेरे रैप्टर ने तो जब तक guys उसका health 10% नहीं रह गया था तब तक guys उसको छोड़ा नी तो देखना guys literally वहाँ पे मेरे को काफी जादा मज़ा आया था तो चलिए guys यहां पे पहुंच चुकि एंड में साथ के साथ क्या करता हूँ guys meat भी collect कर लेते हैं क्योंकि मेरे को meat अभी काफी आज़ादा amount में चाहिए तो जितने भी guys मेरे को यहां पे चोटे चोटे डाइनसौरस दिखेंगे मैं उनको मारूंगा पर guys मेरे को यहां पे लगा कि मेरे जो raptor है वह काफी जादा slow चल रहा है तो तब बाद में पता चला यार मेरे raptor का जो weight है वह almost पूरा full है तो सबसे पहले guys इसका जो weight है वह थोड़ा सा कम करना पड़ेगा जितना भी guys मेरे पास extra समाने जिसे wood हो गया thatch हो गया थोड़ा सा meat होगी guys वह में के करूंगा drop कर दूंगा and जो हमें अपने raptor का level up करने का mission है तो सबसे पहले guys हम उसका level weight को up करेंगे तो चलिए guys यहां पर अब इसका जो अपना raptor है उसका weight level up कर लेते हैं तो finally guys यहां पर मैंने weight को दो बार level up कर लिया है I think अब हमारा raptor काफी तेज बाग सकेगा तो जी हां guys यहां पर हमारा raptor अभी काफी तेज भाग रहा है एंड चलिए guys अब मेरे को ढूड़ना है यहां पर equanodon यहां यहां पर हमारे base के पास में काफी ज़्यादा brondosaurus है एंड मेरे को मन कर रहा है guys brondosaurus टेम करो एंड एक चीज पता और चलिए guys guys ऐसे करते हैं एक बार ट्राइक करते हैं कि हम जिनकी भी breeding है वह बहुत बार कराएंगे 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 और देखते हैं कि हमें वाला creature कब मिलता है तो finally guys यहां पर मेरे को एक equanodon मिला चोकि लेवल कम का था पर guys यहां पर मैंने सोचा यार इसको बाद में टेम करेंगे सबसे पहले और equanodon देख ले थे and guys यहां पर मैं काफी ज़्यादा ढूंडा था मैंने उसको तो मैं यहां पर आया क्योंकि यहां पर actually मैं guys काफी ज़्यादा equanodon रेते हैं यहां पर equanodon तो नहीं थे पर guys यहां पर परसौरस अभी तक हमने टीम नहीं करा हैं तो वह भी गाइस हम काफी जल्दी कर लेंगे तो मैंने सब्सक्राइब यहां पर इस पाड़ी के पीछे चलते हैं में यहां पर हमें यहां इसका यूज किया है एंड एक creatures तो है जिसको अगर guys कोई भी हर भी बोरस मारता है न तो वह poisonous gas छोड़ता है में भी guys उससे वह जो creature वह unconscious जल्दी हो जाता है तो मैं guys उसको try करूंगा at least एक बार tame करनेगा एंड उससे guys हम क्या करने वाले triceratops को tame करेंगे मतलब unconscious करेंगे देखतें guys कि वह काम करता या नहीं करता तो अभी तो guys मैं यहां पर वही ढूंड रहा हूँ मिलता या नहीं मिलता वह देखतें guys उसके उपर नहीं तो फिर guys ऐसे करेंगे बाद में इसी को टेम करेंगे at least एक बार यहाँ पर देखके आ जाते हैं हम यहाँ पर मिलता यह नहीं मिलता पर guys यहाँ पर आई दिंग यहाँ तो हमें कई भी दिख नी रहा है तो guys एक चीच बताना आपको एपिक ग्राफिक में आर्क सर्वावल इवाल कैसा दिखता है मेरे को तो गाइस काफी ज़्यादा मज़ा आता है एकदम रियल टेक्शर लगता है गाइस जंगल अगा सीन तो यहाँ पर गाइस एक थ्राइजिनो सौरस दिखा मेरे को मैंने बोला बेटा यहाँ पर से निकल यहाँ पर रुक के कोई फायदा नहीं है तो मैं तो वहाँ पर से तो मैं इसली निकल गिया अभी मैं पंगा नहीं लेने वाला उन से तो निकल जा बेटा पहली फुरसत में निकल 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 क्या बोला गाइस निकल पहली फुरसत में निकल गिया मैं तो आप गैस जो भी लाटता यहां पर मैंने वो रिकॉर्णिंग नहीं करिया थीस मिनट्र το मज़िते मिलना काफी ज्याहता मैंने थीस से 40 मिनेटनलिकों कोई खालूस मिल जार तही यहां पर ये पर तीस रहे गई guys, अरे ओ फस गया फास गया में, अरे नहीं बच यह मर गया मर गया guys finally यहाँ पर मेरे Raptor ने मेरे को बचा दिया, very good the killer तो guys यह हमारा killer जिसने मेरे को एक बार at least बचा लिया है तो चलिए guys अब time waste नहीं करते हैं, सीधा चलते हैं guys उसी Equanodon के पास और उसको हम time कर लेंगे अब, क्योंकि guys हमें कहीं पर भी तो Equanodon मिला नहीं, अब तो एक ही चारा बरसता है कि उसको हम easily time कर लें तो चलिए guys अब ऐसे करते हैं, वहाँ पर time करते हैं उसको और यहाँ पर आए guys मेरे कोई explore not मिला में भी open नहीं था पर guys यहाँ पर बाद में देखा मैंने वह तो open है, चलो फटावर्ट से guys इसको फैंकते हैं, तो finally guys यहाँ पर मैंने बॉला वेपन में तो फसा लिया है तो पहले ट्रैंक्स अरोस मारा, दूसरा मारा and guys अब तो I think unconscious हो चुके हैं smoothing balm के लाएंगे क्योंकि मेरे पास guys इतना time है नहीं कि मैं इसको only berries से collect करूँ and berries से tame करने में guys literally काफ़े ज़्यादा time लग जाएगा तो फटावर्ट से smoothing balm लगाओ and 2-4 minute में guys easily tame तो ऐसे करते हैं guys हम biotoxic transfer कर लेंगे तो guys देखना एक bite में 15% tame दूसरी bite में 30 मतलब guys around 6-7 berries में tame हो जाएगा तो देख सकते हो guys इतने जल्दी 30% tame हो चुका है तो guys मैं आपको recommend करूँगा कि आप हमेज़ा guys smoothing balm से tame करना तो आप लोगों काफी ज़्यादा मजा आएगा and काफी जल्दी guys easily tame भी हो जाएगा तो I think guys 45% and इसके बाद 60% तो guys अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like ज़रूर करना चैनल को subscribe करना मद बुलना एंड वीडियो को guys एक बार comment करके बताना है कि आप लोगों को Ark Survival Evolve की series और चाहिए and carry on रखूँ या फिर बंद कर दूँ तो मेरे को पता है guys maximum भाई लोग बोलेंगे क्योंकि बहुत भाई लोग बोलते हैं कि तुम आर एक लिस जैसे लाज़ डे रूल सर्वाइवल का वीडियो रेगूलर डालते हो तो भाई Ark Survival Evolve का वीडियो भी डॉला एंड काफी जादे भाई लोगोंने तो मेरे को Ark PC भी सजेस्स करा है तो फाइनली भाई लोगों Ark PC हम काफी जल्दी कहलेंगे मेभी एक तीस दिन के अंदर में अपना PC बना लूँगा PC बिल्ड कर लूँगा तो गाइस तब काफी जादा मजा आएगा अभी गाईस में को पता है आप लोगों को क्वालिटी थोड़ी सी गलत लग रही होंगी क्योंकि आप लोगों को मैंने अल्रेडी बता दिया मैं विलेज में आ चुका हूँ और मैं में मुबाइल डाटा से वीडियो अपलूट कर रहा हूँ तो गाईस क्वालिटी थोड़ा सा गलत आएगा पर गाईस थोड़ा सा यार कम्पुरामाइस कर लो अपने भाई के लिए चलता है इतना तो finally guys यहाँ पर अपना इकवानणाडोन टेंग हो चुका है तो सबसे पहले guys मैं उसकी inventory खोलता हूँ और उसकी inventory में हम उसकी saddle जो यह ट्रांसफर कर लेंगे तो भाई लोगों अपना इकवानडोन की नाम सजेस्ट करना की नाम हम क्या रखें तो चलो गैस ऐसे करते हैं डबल टैप करते हैं एकवानर डॉर्ण को सेडल पहना ली है तो फाइनली गैस देखो अपना एकवानर डॉर्ण कैसा लग रहा है एन गैस इसका भी यूस क्या है यह बेरीज एन वूट थेच गाइस काफी अची अमाउंट में कलेक्ट करता है एस कंपियर तो हमारा ट्राइसरोटॉप्स एन गैस भागता भी काफी अच्छा है तो चलो ऐसे करते हैं मैं विसिल बजाता हूँ कि हमारे पीछे एटलिस हमारा रैप्टर आ जाए तो चलिए गाइस फटाफट से चलते हैं देखो गैस कितना तेज भाग रहा है एटलिस एक इंसान से तो काफी तेज भागता है जो गैस इसका स्टैमिना है वो भी काफी जादा होता है तो यह काफी दूर तक डिस्टैंस इसली कवर कर लेगा बिना रुके तो गैस यहाँ पर सबसे पहले मेरे को इसका क्या बढ़ाना है तो वो में इसका जो level up करूँगा रहा ने गैस वो में करूँगा सुरिफ इसका stamina and speed में तो health में बढ़ाने वाला नहीं हो देख सकते हो गैस berries काफी अची amount में collect कर रहा है and would भी करेगा तो यहाँ गैस यह तो would भी collect करता है and thatch भी collect करता है फर fiber नहीं करता फाइबर आइधिंग गाइज ओनली थ्राइजिनोसारस कलेक्ट करता है तो उसको भी गाइज काफी जल्दी टेम करेंगे यहां पर देख रहा था मैं इसका सेकंड अटेक नहीं पड़ रहा था इसमें गाइज उनली एक ही अटेक काम करता है तो मैं सेटिंग में गया एंड चेक करा तो वहां पर तो गई सेकंड अटेक का ओप्शन आ रहा था पर यहां पर जब सेकंड अटेक मारने का ट्राइब कर रहा हूं पर सेकंड अटेक नहीं लग रहा है में भी गाइज इसका जो सेकंड अटेक है वो हैज नहीं तो देख सकते हैं यहां पर गैज इसका ए की वीडियो में करने वाले एंड कैस्कुछ और चीश हम दूंदेंगे तो वीडियो लांस तक जरूर देखना है अगर वीडियो पसंद आयर तो वीडियो को लाइक तो चमकाते हैं इसको भी फटा फट से तो यहां पर इसने तो मारनी पर आपना राप्टर ने गाइस उसकी हालत खराफ कर दी तो यहां पर जंप तो काफी अच्छा कर रहा है यार तो अभी मेरे पास बड़े बड़े डाइन ऑफ कितने हो चुके हैं तो एक तो मेरे मेरे ट्राइसर टॉप से एक रैप्टर रहे हैं एक इक वानदोन तो गैस काफी ज्यादा मजा आ गया अटलिस तीन तो मेरे पास अच इस पार तो यहां पर गाइस हैं मेरे जो इक वानदोन है उसे कौन मारा रहा है डिलफोसरस तो यहां पर मेरे जो पैटरन रोड़ोन था उन्होंने इसको मारने कर ट्राइब करते हैं तो देखना अभी मेरा जो वह ना रैप्टर उसके पीस यह कैसे भाग रहा है पर क्या क करें उसने बावजी का ठुलो दिखा दिया तो चलिए ऐसे करते हैं यहां पर सीधा निकलते हैं अपने बेस के तरफ एंड यहां पर देखते हैं कि हम इसके अंदर से कितना तेज भागता है तो आइधिंग यह पानी के अंदर काफी ज्यादा स्लो है तो पानी के अंदर हम गाइज अभी यह ट्राक है हमारा तो अब इसका काम थोड़ा सा कम करा है क्योंकि मैं अभी विलेज़ में हूं थोड़ा सा मेरे को टाइम नहीं मिल पा रहा है गेम खेलने का जब तक हमारा फिक्स हो जाएगा तो में भी हम उसके बाद काफी अच्छी वीडियो बनानी ले क्रेणे गया तो यह ब्सक्राएं के पीछे-पीछे भाके वापस आ गया तो देख सकते हूँ गाइज्ट अगर आप किसी क्रेशर को किसी क्रेशर के उपर गटकर फोलो कराते करना तो तो चलिक हमैज आज की विडियो को यदो पसंद आई होगी अगर गाइज वीडियो प आप से नेक्स वीडियो में तब तक लिए गुट बाई and have a nice day तो बबबाई भाय भाइ लोगो and miss you very happy holy तो बबबाई भाइ भाइ लोगो मिलते हम आप से नेक्स वीडियो में तब तक लिए गुट बाई